Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है, जबकि इससे मुतासरा होने वालों की तादाद तिरसठ हज़ार पाँच सौ हो गई है। कोरोना वायरस की सूरत हाल के दौरान ट्रूडो के साथ रहना आसान ना था। Canadian खातून अव्वल कहती हैं कि कोरोना के मर्ज़ के असरात एक हफ्ते तक उन पर गालिब रहे। ऑन्टेरियो हुकूमत का कोरोना वायरस के बायस आयद पाबंदियों में मोहतात रहते हुए मजीद नरमी का ऐलान, शेड्यूल जारी कर दिया। मॉन्ट्रियल के अस्पतालों को बेड्स की कमी का सामना। मॉन्ट्रियल में कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तस किए गए तमाम बेड्स पर मरीज मौजूद हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मुतासरीन की तादाद अड़तीस लाख सैंतीस हज़ार हो चुकी है, जबकि अमवात की तादाद दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ हो गई। कोरोना की एक नई किस्म इससे ज़्यादा खौफनाक है। माहिरीन का कहना है कि दुनिया भर में इसका असर रसूख बढ़ सकता है। कोरोना लॉकडाउन के खात्मे में जल्दी खतरनाक साबित हो सकती है। आलमी इदारा सेहत ने खबरदार कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से मुतालिक अपनी जंगी इख्तियारात कम करने की कांग्रेस की करारदाद वीटो कर दी। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
कनाडा की वफाकी हुकूमत की जानिब से सूबों और दीगर खित्तों के लिए मल्टी बिलियन डॉलर डील का ऐलान किया गया है, जिसमें कम तनख्वाह वाले एसेंशियल वर्कर्स को इजाफी अदायगी की जाएगी।
Sons and daughters. We have an agreement with all the provinces and territories to provide a wage top-up for essential workers, for Canadians who are being called to work, to go to work every day, for Canadians who are providing us with essential services so we can continue to keep our families safe and healthy.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि कनाडा को इस बात की ज़रूरत है कि हम अपने पसमानदा और फ्रंट लाइन वर्कर्स के साथ किस तरह का बर्ताव करते हैं। Canadian वज़ीर आज़म ने कहा कि कम उजरत वाले मुलाजमीन को ज़्यादा अदायगी के लिए वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर चार बिलियन डॉलर खर्च करेगी। उन्होंने कहा कि इस वबाई सूरत हाल के दौरान हम देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द ऐसे अफराद मौजूद हैं जो कि मुआशी तौर पर और दीगर तरीक़ों से कमज़ोर हैं और हमारे मुआशरे में निहायत अहम किरदार अदा करते हैं।
I think uh, one of the things that we're seeing through this pandemic is uh, that there are people who are tremendously economically vulnerable and vulnerable in other ways in our society uh, who are extremely important to the functioning of our society. Uh, as we've made it through this pandemic so far, we've been focusing on supporting these most vulnerable people, and this top-up for essential workers delivered by the provinces uh, is another piece of support for people who need it in order to get through this time uh, as best we can as a country.
Press conference for today. Thank you, everybody.
Welcome back. Canada में कोरोना वायरस से मजीद एक हज़ार चार सौ पचास अफराद के मुतासर होने के बाद मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद तिरसठ हज़ार पाँच सौ हो गई है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद चार हज़ार दो सौ बत्तीस हो गई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है, जबकि इससे मुतासिर होने वालों की तादाद तिरसठ हजार पाँच सौ हो गई है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। कनाडा में कोरोना वायरस से मजीद एक हजार चार सौ पचास अफराद के मुतासिर होने के बाद मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासिर अफराद की तादाद तिरसठ हजार पाँच सौ हो गई है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद चार हजार दो सौ बत्तीस हो गई है। कनाडा के सूबे क्यूबेक में मुतासिर होने वालों की तादाद सबसे ज्यादा है, जहां मुतासरीन की तादाद चौंतीस हजार तीन सौ सत्ताईस तक पहुंच चुकी है, जबकि दो हजार पाँच सौ दस अफराद हलाक हुए हैं। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के मजीद चार सौ बारह केसेस सामने आ गए, जिसके बाद सूबे में कोरोना वायरस से मुतासिर अफराद की तादाद अठारह हजार सात सौ बाईस हो गई है, जबकि एक हजार चार सौ उनतीस अफराद हलाक हैं। सूबे में इस वक्त सेहतयाब होने वाले मरीजों की शरह सत्तर फीसद से कम हो गई है। टोरंटो में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद पाँच सौ से तजावुज कर गई है, जबकि छह हजार उन्नीस अफराद मुतासिर हुए।
कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की अहलिया सोफी ट्रूडो का कहना है कि कोरोना वायरस से मुतासर होना और फिर वज़ीर आज़म और तीन बच्चों के साथ एक ही छत के नीचे रहना आसान ना था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की अहलिया सोफी ट्रूडो का कहना है कि कोरोना वायरस से मुतासिर होना और फिर वज़ीर आज़म और तीन बच्चों के साथ एक ही छत के नीचे रहना आसान न था। सूफी ने रेडियो कनाडा से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मेरे शौहर ने सुबह सात बजे से लेकर रात नौ बजे तक अपने दफ्तर में बैठकर काम किया। इस दौरान मैं बच्चों के साथ होती थी, लिहाजा मुझ पर इंतहाई एहतियात लाजिम थी। मैं अकेले बच्चों के साथ होती थी, मैं उनसे फासले पर रहती थी और मैंने दस्ताने और मास्क पहन के रखे हुए थे। सूफी के मुताबिक कोरोना के मर्ज के असरात एक हफ्ते तक उन पर गालिब रहे। वो कहती हैं कि इस दौरान मैं सूंघने और चखने की हिस्स से महरूम हो गई। मुझे सर के दर्द, जिस्मानी दर्द, बदहजमी और कै की हालत का सामना रहा। कनाडा की खातून अव्वल ने बताया कि वो अट्ठाईस मार्च से कोरोना वायरस से मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो गईं। उनकी सूंघने और चखने की हिस्स वापस लौट आई, ताहम वो पहले जैसी नहीं रही। सूफी ने तिब्बी मैदान में फ्रंट लाइन पर काम करने वाले अमले और अहलकारों को सराहते हुए उन्हें हीरो शुमार किया।
डग फोर्ड का कहना है कि हिफाजती इकदामात में कोताही की सूरत में हम दोबारा मुश्किल से दो चार हो सकते हैं, इसलिए हर शख्स को हिफाजती इकदामात पर अमल करना चाहिए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
ऑन्टेरियो हुकूमत ने सूबे में कोरोना वायरस के बायस आयद पाबंदियों में मोहतात रहते हुए मजीद नरमी का ऐलान कर दिया। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना था कि garden centres, hardware store, safety supply stores को हिफाजती इकदामात के साथ खोला जा रहा है, जबकि उन जगहों पर भी ऐसे ही इकदामात नाफिज किए गए हैं। हुकूमत ग्रॉसरी स्टोर्स को पहले ही खोलने का फैसला कर चुकी है। फोर्ड ने अपनी डेली ब्रीफिंग में कहा, जब तक जिस्मानी दूरी, सफाई सुथराई के इकदाम और दीगर हुकूमती हिदायत पर अमल करेंगे, उन्हें दुकानों में खरीदारी करने की इजाज़त होगी। हुकूमत की जानिब से कारोबारों को खोलने के लिए जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक जुम्मे के रोज़ गार्डन सेंटर्स, हफ्ते के दिन हार्डवेयर स्टोर्स और सेफ्टी सप्लाई स्टोर्स और पीर के रोज़ रिटेल स्टोर्स खोले जाएंगे। प्रीमियर का कहना है कि हिफाजती इकदाम में कोताही की सूरत में हम दोबारा मुश्किल से दो चार हो सकते हैं, इसलिए हर शख्स को हिफाजती इकदाम पर अमल करना चाहिए।
क्यूबेक हुकूमत ने मॉन्ट्रियल को 18 मई को दोबारा खोलने का ऐलान किया है, लेकिन शहर के हेल्थ केयर सेंटर्स, स्कूलों और कारोबारों को खोलने के लिए तैयार नहीं है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
माहिरीन सेहत का कहना है कि क्यूबेक के पास मॉन्ट्रियल के अस्पतालों में कोरोना वायरस के सेहतयाब होने वाले मरीजों को अस्पतालों से फारिग करने के लिए दो हफ्तों का वक्त है, लेकिन शहर के हेल्थ केयर सेंटर्स, स्कूलों और कारोबारों को खोलने के लिए तैयार नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मॉन्ट्रियल के अस्पतालों को बेड्स की कमी का सामना है। तीन हफ्तों कबल हेल्थ अथॉरिटीज़ ने ज़्यादा उम्र के मरीजों को सीनियर रेजिडेंस में वापस भेजना बंद कर दिया था, जहां कोरोना वायरस का फैलाव जारी है और कई अफराद हलाक भी हो चुके हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि इस मसले को तरजीही बुनियादों पर हल करने की ज़रूरत है। मॉन्ट्रियल में कोरोना के मरीजों के लिए मुख्तस किए गए तमाम बेड्स पर मरीज मौजूद हैं। अगर नए मरीज अस्पतालों में नहीं आते तो सूरत हाल मुस्तहकम रहेगी, लेकिन तवील उम्र अफराद को लॉन्ग टर्म केयर होम में वापस नहीं भेज सकते क्योंकि वहाँ कोरोना वायरस फैला हुआ है। वाज़ेह रहे कि क्यूबेक हुकूमत ने मॉन्ट्रियल को 18 मई को दोबारा खोलने का ऐलान किया है।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से हलाक अफराद की तादाद दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ हो गई। दुनिया भर में अब तक अड़तीस लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ इक्यावन अफराद मोहलिक वायरस से मुतासर हो चुके हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस के मुतासरीन की तादाद अड़तीस लाख सैंतीस हज़ार हो चुकी है, जबकि अमवात की तादाद दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ हो गई। तफसीलात के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना वायरस से हलाक अफराद की तादाद दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ हो गई। दुनिया भर में अब तक अड़तीस लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ इक्यावन अफराद मोहलिक वायरस से मुतासर हो चुके हैं। कोरोना से सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद तेरह लाख उनतीस हज़ार पचानवे हो चुकी है। बरतानिया में अब तक कोरोना वायरस से तीस हज़ार छिहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि मुल्क भर में दो लाख ग्यारह हज़ार अफराद वायरस से मुतासर हैं। इटली में मुतासरीन की तादाद दो लाख चौदह हज़ार चार सौ सत्तावन और हलाकतें उनतीस हज़ार छः सौ चौरासी, जबकि स्पेन में मुतासरीन की तादाद ढाई लाख और हलाकतें पच्चीस हज़ार आठ सौ सत्तावन हो चुकी हैं। जर्मनी में सात हज़ार दो सौ पचहत्तर, तुर्की में तीन हज़ार पाँच सौ चौरासी, बेल्जियम में आठ हज़ार तीन सौ उनतालीस और ब्राज़ील में आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी अमवात हो चुकी हैं। ईरान में भी मुतासरीन की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई, जबकि अब तक छः हज़ार चार सौ अट्ठारह अमवात हो चुकी हैं। सऊदी अरब में इकतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस अफराद मुतासर और दो सौ नौ अमवात हो चुकी हैं।
भारत में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बावन हज़ार नौ सौ सतासी और हलाकतें सत्रह सौ पिचासी हो चुकी हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद तीन हज़ार पाँच सौ चौरासी हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख इकतीस हज़ार सात सौ चवालीस हो गए।
साइंसदानों ने इंकशाफ किया है कि कोरोना की एक नई किस्म इससे ज़्यादा खौफनाक है। दुनिया भर में इसका असर रसूख बढ़ सकता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
साइंसदानों ने इंकशाफ किया है कि कोरोना की एक नई किस्म इससे ज़्यादा खौफनाक है। दुनिया भर में उसका असर रसूख बढ़ सकता है। इस हवाले से लॉस एंजलिस टाइम्स ने 33 सफ़ात पर मुश्तमिल एक नई तहकीक का हवाला देते हुए बताया है कि ये नई लहर रवा साल फरवरी में यूरोप में पहली बार सामने आई, फिर ये तेज़ी से हिजरत करके मशरकी साहिल की जानिब चली गई। साइंसदानों ने कहा है कि ये नई कशीदा सूरत हाल अब पूरी दुनिया में गालिब है और मार्च के वक्त से इसी तरह से चल रही है। लॉस अल्मोस रिसर्च लेबोरेटरी के साइंसदानों की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने मुतनब्बे किया है कि ये नई लहर तेज़ी से फैलती है और इस बीमारी से मुतासर होने वाले पहले चक्कर के बाद लोगों को दूसरे इन्फेक्शन का खतरा बन सकता है। ये वायरस उन लोगों पर बहुत तेज़ी से असरअंदाज हो रहा है जो इससे कबल कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं। खबर के मुताबिक ये मुताला हाल ही में साइंसदानों के साथ इश्तराक अमल को तेज़ करने की कोशिश में शाया किया गया है, जो कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन या इलाज पर काम कर रहे हैं। साइंसदानों का मजीद कहना है कि कोरोना वायरस के लिए एक वैक्सीन एक साल या इससे ज़्यादा अरसे तक तैयार कर ली जाएगी।
आलमी इदारे सेहत के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस ने एक ब्रीफिंग में कहा है कि वो ममालिक जो कोरोना वायरस के बाइस लॉकडाउन में थे, इन्हें इसके खात्मे से पहले छः नुकात का लाजमी ख्याल रखना होगा। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
आलमी इदारा सेहत ने खबरदार किया है कि मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना लॉकडाउन के खात्मे में जल्दी खतरनाक हो सकती है। आलमी इदारा सेहत के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस ने एक ब्रीफिंग में कहा है कि वो ममालिक जो कोरोना वायरस के बायस लॉकडाउन में थे, उन्हें इसके खात्मे से पहले छह नुकात का लाजमी ख्याल रखना होगा।
WHO press conferences are now available in eight languages.
उन्होंने कहा कि लॉकडाउन में नरमी से पहले ये यकीनी होना चाहिए कि कोरोना केसेस की तादाद कम हो रही है और वायरस की मुंतकली काबू में है। टेड्रोस ने कहा कि हुकूमतों को इस बात का ख्याल रखना होगा कि लॉकडाउन में नरमी से कबल मुश्तबा मरीजों के लिए आइसोलेशन वार्ड्स, टेस्ट और इलाज की मौसर सहूलतें मौजूद हों।
WHO press conferences are now available in eight languages.
उन्होंने कहा कि ये देखना होगा कि नर्सिंग होम और इलाज मुआलजे की जगहों पर कोरोना वायरस की वबा के फैलाव को रोकने के लिए इंतजाम कर लिए गए हैं। डायरेक्टर जनरल आलमी इदारा सेहत ने कहा कि लॉकडाउन के खात्मे से कबल काम की जगहों, स्कूलों और दीगर अवामी मकामात पर मुकम्मल एहतियाती इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने हुकूमतों को हिदायत की है कि ये भी देखें कि कोरोना वायरस की बाहर से मुंतकली को रोकने का बंदोबस्त किया जा चुका हो।
WHO press conferences are now available in eight languages.
टेड्रोस ने यह भी कहा है कि लॉकडाउन में नरमी से पहले इस बात को यकीनी बनाया जाए कि कोरोना वायरस से मुतालिक कम्युनिटी की सतह पर लोगों को मुकम्मल आगाही और शऊर दिया जा चुका हो।
अमरीकी सदर का कहना था कि अमरीकी कांग्रेस की करारदाद बाइस तौहीन और कानून और हकाइक के मुनाफी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से मुतालिक अपने जंगी इख्तियारात कम करने की कांग्रेस की करारदाद वीटो कर दी। उन्होंने कहा कि अमरीकी कांग्रेस की करारदाद बाइस तौहीन और कानून और हकाइक के मुनाफी है। करारदाद की हिमायत करने पर अमरीकी सदर ने अपनी ही जमात के अरकान पर शदीद तनकीद की। सदर ट्रंप का कहना था कि करारदाद में अमरीका के दिफा से मुतालिक मुझे हासिल आइनी इख्तियारात की गलत तशरीह की गई।
TAG TV के न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।